हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम आप लोगों को एक दस किलोवाट का ऑन ग्रिड सोल इन्वर्टर दिखाएंगे जो सोलिस कंपनी का है। तो चलिए पूरे देखते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं। जैसा कि देख रहे हैं आप लोग, ये बॉक्स है P V inverter four G series में। ये सोलिस का इन्वर्टर है, सोलिस कंपनी का है। तो हम बॉक्स को ओपन करेंगे। आज हम लोग इन्वर्टर को देखेंगे कि इन्वर्टर जो है वो कितना है, कितना बड़ा है। तो चलिए बॉक्स को ओपन करते हैं, देख लेते हैं कैसा है। जैसा कि देख रहे हैं आप लोग, बॉक्स ओपन हो चुका है और इसमें सबसे ऊपर ही रखा पड़ा है बेस प्लेट है जिस पे इन्वर्टर को लगाना है। एम सी फोर कनेक्टर दिख रहे हैं, ये रिपोर्ट है और ये ए सी कनेक्शन के ए सी कनेक्शन के लिए जो है, और बेस प्लेट के साथ M C four connector pin के साथ में होता है। तो चलिए आगे निकालते हैं बॉक्स को बाहर। देख रहे हैं आप लोग, ये इन्वर्टर है सोलिस कंपनी का, four G four G series on grid है। दस किलो वाट का इन्वर्टर है जिसमें हम ऑन जो पॉली पैनल है लगाए हैं। तो बाहर निकालते हैं इन्वर्टर को, हम लोग देखते हैं क्या है कैसे। ये पीछे जो ये पीछे लगा पड़ा है ये पूरा हीट सिंक है। ये इन्वर्टर को हीट होने से कंट्रोल करता है। हीट सिंक है, जो इन्वर्टर की गर्मी होती है वो बाहर आ जाती है उसकी वजह से। तो ये इन्वर्टर देख रहे हैं आप लोग, काफ़ी बड़ा है और वज़न भी है, बाईस पच्चीस किलो का लगभग है। और ये देख रहे हैं डाटा लॉगिंग बॉक्स स्टिक है, ये वाईफाई कनेक्शन के लिए जो स्टिक है वो है। और इसी से हम लोग इन्वर्टर को वाईफाई से कनेक्ट करते हैं और अपने मोबाइल पे जो भी डाटा होता है उसको हम लोग देखने के लिए इसी का यूज़ करते हैं। इस अगर ये नहीं है तो वाईफाई से कनेक्ट नहीं हो सकता है। तो इसको वाईफाई से कनेक्ट करने के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर वो स्टिक नहीं है तो हम वाईफाई से बिल्कुल कैसे कनेक्ट करेंगे। इन्वर्टर के नीचे का हम लोग पोर्शन थोड़ा देख लेते हैं कि नीचे कहाँ कैसे क्या क्या है। तो चलिए दिखाते हैं। ये देखिए, दो ये दो एम सी फोर कनेक्टर, दो इनपुट इनपुट है इन्वर्टर के लिए, और एस डी सी स्विच है, ए सी कनेक्टर के लिए बना है। और ये इधर स्पेसिफिकेशन के लिए चार्ट लगा हुआ है, इन्वर्टर का स्पेसिफिकेशन है जिसमें सब कुछ बताया गया है कि कंपनी क्या कंपनी है, क्या सीरीज़ है, सीरियल नंबर क्या है उसका, सब कुछ लिखा पड़ा है इसमें। तो हम लोग चलिए देख लेते हैं इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में भी।
जैसा कि आप लोग देख रहे हैं ये सोलिस का इन्वर्टर। सबसे पहले item test item description on grid है। Input maximum rated voltage D C जो है वन थाउजेंड है और सिक्स सिक्स हंड्रेड वोल्ट है, minimum six hundred and one thousand. M P P T voltage D C ranges one sixty volt से eighty eight hundred fifty volt, मतलब एक सौ साठ से आठ साढ़े आठ सौ वोल्ट तक। और ये मैक्सिमम इनपुट डीसी है दो गुणे ग्यारह, मतलब दो एम पी पी टी ग्यारह ग्यारह एम्पियर के दो इनपुट में हम दे सकते हैं। I S C P B voltage है दो गुणे सत्रह दशमलव दो एम्पियर, मतलब I S C short circuit जो करंट है डीसी का वो सत्रह दशमलव दो एम्पियर इनपुट है इसमें। रेटेड ग्रिड वोल्टेज एसी है three three phase neutral और एक अर्थिंग के लिए है और दो सौ तीस से चार सौ वोल्ट तक है A C. Rated grid frequency है फिफ्टी टू सिक्सटी हर्ट्ज और रेटेड आउटपुट पावर है दस हज़ार वाट यानी दस kilo watt. Maximum A C output active power जो है वो ग्यारह हज़ार वाट है और maximum A C output apparent power जो है ग्यारह हज़ार वी ए है। और मैक्सिमम कंटिन्यूअस आउटपुट करंट जो है एसी में वो पंद्रह दशमलव नौ एम्पियर यानी पंद्रह दशमलव नौ एम्पियर। और एडजस्टेबल है इसका कॉस फाई जो है zero minus zero point eight से वन और प्लस ज़ीरो पॉइंट एट तक है। और ऑपरेटिंग टेम्परेचर रेंज है माइनस पच्चीस डिग्री से प्लस सिक्सटी डिग्री तक। इन इंग्रेस प्रोटेक्शन है I P sixty five, protection class first है। ओवर वोल्टेज कैटेगरी है second P V and third mains है। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी नॉन आइसोलेटेड है। तो ये इन्वर्टर का सब स्पेसिफिकेशन है दोस्तों। ये इन्वर्टर अगर ग्रिड से कनेक्ट है और सोलर से भी बिजली बन रही तभी एक्टिवेट होता है, वरना अगर ग्रिड डिसकनेक्ट कर देंगे तो ये इन्वर्टर ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और दोस्तों को शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। और सोलर से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और हमसे हमारे चैनल में सोलर से रिलेटेड जो भी वीडियो है उनको देखिए और लाइक करिए। धन्यवाद दोस्तों।